Hello friends, welcome back to my channel. अपने firstvideo में देखा होगा कि अकोमोडेशन के बारे में मैंने बताया कि आपको अकोमोडेशन कैसे मिलेगा, कैसे आप ढूंढ सकते हैं। सो, इस video के थंबनेल में आपने देखा होगा कि इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं कि आप New Zealand आते टाइम कौन सा सामान लेके आओ, कौन सा आप छोड़ सकते हो, कौन किस किस सामान की आपको हफ्ते बाद ज़रूरत है तो आप घर से भी मंगा सकते हो courier, क्योंकि आपने देखा होगा फ़्लाइट्स में thirty plus seven kgs allowed है। तो मेरा भी बहुत सा सामान है जो इंडिया छूट गया और मुझे छोड़ना पड़ा। तो जो सामान मैं लेके आया अपने साथ मैं इधर अरेंज करता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ कि मैं क्या सामान लेके आया हूँ। आप भी कौन कौन सा सामान लेके आओ, कौन सा सामान आप बाद में मंगवा सकते हो। अभी आपको थोड़ा बाहर का व्यू दिखाता हूँ, तब तक मैं अपने दोनों बैग खाली करता हूँ और आपके लिए सारा सामान अरेंज करता हूँ। इन दोनों में सारा सामान है और कुछ सामान उस बैग में है, तो मैं खाली करता हूँ, तब तक आप बाहर का व्यू देखो। तो गाइस, मैंने अपना सारा सामान अरेंज कर लिया है। मैं आपको दिखाता हूँ एक एक करके कि मैं क्या सामान लेके आया हूँ, कितनी क्वांटिटी में लेके आया हूँ। So let's have a look. देखो, सबसे पहले तो दो बैग्स हैं, ये दोनों बैग मेरे हैं। Then ये वाला बैग भी मैं लेके आया था, इसको मैंने अपना कैबिन बैग बना लिया था क्योंकि मुझे पता था कि स्कूल में मेरे को कॉलेज में काम आएगा ये बैग। एसी ब्लैंकेट अपने साथ लेके आया था, पर इसकी भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैंने आपको बताया था कि उन ओनर ने सब कुछ प्रोवाइड किया। आपके इनर्स हो गए, lowers, T shirts, hoodies and shirts. So अब मैं आपको कोई चीज़ बताता हूँ। गाइस देखो, मैं अपने साथ लेके आया था दो हुडीज़। सो हुडीज़ की यहाँ पे आपको बहुत ज़रूरत पड़ेगी। आप हुडीज़ और जैकेट्स अपने साथ लेके आओ क्योंकि यहाँ पे बहुत हवा चलती है, एकदम ठंडी हवा, तो आपको उसके लिए ज़रूरत है। मैं दो लेके आया था, एक मैंने यहाँ से परचेज़ करी और मैं भी और दो तीन मंगाऊँगा। मैं शर्ट्स अपने साथ लेके आया था अराउंड नाइन टेन, तो उसकी मुझे अभी कोई इतनी खास ज़रूरत नहीं पड़ी क्योंकि हम ऊपर तो हुडी पहन लेते हैं, फिर अंदर तो कुछ भी पहन लो, क्या फ़र्क पड़ता है। सो शर्ट्स आप लेके आओ पाँच छः काफ़ी है। टी शर्ट्स मैं अपने साथ दस लेके आया था, टी शर्ट्स दस इनफ है क्योंकि आप हुडी के अंदर टी शर्ट पहन के ऊपर हुडी पहन सकते हो। जीन्स मैं लेके आया था अपने साथ पाँच छः, तो five six jeans are enough. उसके बाद आप इनर वेयर ले आओ सेवन से टेन इतने आप ले आओ, ज़रूरत आपको तीन चार की ही पड़ेगी, बाकी आपके पड़े रहेंगे। रही बात लोअर की, तो मोटे लोअर जो होते हैं जो विंटर्स में हम पहनते हैं वो आप लेके आओ कम से कम अपने साथ तीन, तीन तो मिनिमम लेके आओ। मैं अपने साथ एक लेके आया था, बाकी मेरे समर्स के लोअर हैं। तो समर्स वाले घर पे हो तब तो ठीक है, बट अगर आप बाहर जाते हो नॉर्मल आपको कहीं शॉपिंग करने जाना है तो आपको वार्म वाले लोअर्स ही चाहिए होंगे। लैपटॉप्स को लेकर के और अदर इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस को लेकर के बहुत बच्चों का डाउट होता है कि हम लेके आए या ना लेके आएँ। तो देखो मैं आपको बताता हूँ, मेरा लैपटॉप बैग के अंदर पड़ा है और मैं इंडिया से अपना बैग, अपना लैपटॉप लेके आया था। मेरे पास लैपटॉप था, सही था, कुछ टाइम पहले ही ख़रीदा था तो कोई दिक्कत नहीं थी उसमें, तो मैं लेके आया अपने साथ। अगर आपके पास लैपटॉप नहीं है और आप लोगों को लैपटॉप ख़रीदना है तो ये मैं सोच, तो ये सोचना कि आप यहाँ से आके परचेज़ कर लो, बेटर रहेगा, क्योंकि लैपटॉप का वेट ऑन एन एवरेज ढाई से तीन किलो तो होता ही है, तो उतना आपका वेट एक्सीड हो जाएगा, बल्कि उसकी जगह आप कुछ और सामान भी रख सकते हो। तो अगर लैपटॉप आपके पास है तो वेल एंड गुड आप ले आओ, अगर नहीं है तो आप यहाँ से ही परचेज़ कर सकते हो। रही बात लैपटॉप की कॉस्टिंग की, तो अगर आपको यूज्ड चाहिए तो वो पाँच सौ से छः सौ डॉलर में मिल जाता है New Zealand डॉलर्स में।
अगर आपको न्यू परचेज़ करना है तो वो नौ सौ से बारह सौ डॉलर्स में आएगा आपका नया लैपटॉप। एक मैं दिखाना चाहता हूँ आपको एक कन्वर्टर जो कि मैंने इंडिया से ख़रीदा था, ढाई सौ डॉलर ढाई सौ रुपये का था। कोई फ़ायदा नहीं है इसका, लाने की ज़रूरत नहीं है, उससे बेटर है ये। यहाँ पे यूज़ होता है ये। ये आप वहाँ से मत परचेज़ करो, यहीं से परचेज़ करो। चार डॉलर का एक आता है, मैंने दो परचेज़ करे हैं। सो इससे मेरा काम चल रहा है। सारे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस में यही काम आएगा। एक इसमें अटैच है, दूसरा मेरे लैपटॉप की वायर में अटैच है। ये जो इंडिया से आता है ढाई सौ रुपये का, मत लेके आओ, कोई यूज़ नहीं है इसका। बाकी देखो, जैसे मेरे को स्पेक्स है तो मैं अपने साथ तीन स्पेक्स लेके आया था। एक तो मैंने पहना है, इसके अलावा तीन और स्पेक्स हैं, क्योंकि यहाँ पे जो स्पेक्स की कॉस्टिंग है वो बहुत ज़्यादा है। मतलब डेढ़ सौ डेढ़ सौ डॉलर का आपको फ्रेम मिलेगा, उसके बाद आप डॉक्टर के पास जाओगे, वो आपका आई टेस्ट करेगा, उसकी फ़ीस अलग, फिर जो लेंस होंगे उसकी फ़ीस अलग। तो आपको एक स्पेक्स आपका बन के मिलेगा आपको अराउंड चार सौ डॉलर, चार सौ, साढ़े चार सौ डॉलर तक का मिलेगा। तो इतना पैसा लगाना सही नहीं है। इलेक्ट्रॉनिक्स में मैं आपको बताता हूँ मैं अपने साथ क्या क्या लेके आया हूँ। एक तो मेरे पास लैपटॉप है मेरा, मैं लैपटॉप लेके आया था अपने साथ। सेकंड मेरी वॉच है, तो वॉच का चार्जर, सेम लैपटॉप है, लैपटॉप का चार्जर, मोबाइल, मोबाइल का चार्जर, ईयरफोन, ईयरपॉड्स वगैरह। पावर बैंक भी आप ले सकते हो। मैंने लिया था बोट का पावर बैंक, जो कि मुझे अराउंड अट्ठारह सौ का पड़ा था, बीस हज़ार एम एच का। तो वो आप ले आओ, उसकी आपको ज़रूरत पड़ेगी। मेरे को बहुत ज़रूरत पड़ी थी, उसकी भी, भी ज़रूरत पड़ती है। सो वो चीज़ वर्थ है, वो आप लेके आओ अपने साथ। एक और चीज़ है जिसको आप कंसिडर करो, सॉक्सेस, सॉक्स, हैंकीज़, इसको आप कम से कम लेके आओ सात से दस, क्योंकि मेरे को भी तो बहुत ज़रूरत पड़ती है सॉक्स और हैंकी की, तो आपको भी ज़रूरत पड़ेगी इसकी। डेली तो आप धोगे नहीं ना, आप हफ्ते में धोगे, सिंपल सी बात है, दो हफ्ते में एक बार आप मशीन लगाओगे तो आपके पास होना चाहिए इतना स्टॉक मिनिमम। अब रही बात उस सामान की जो मैं इंडिया में छोड़ के आया हूँ, तो मैं इंडिया में छोड़ के आया हूँ अपने तीन पेयर शूज़, ब्लैक कलर के शूज़ थे, एक फॉर्मल थे, दो कैजुअल थे, वो मैं छोड़ के आया क्योंकि वही बात है, वेट ज़्यादा हो रहा था। और एक पेयर शूज़ मैं पहन के आया था, एक अपने साथ लेके आया था, एक स्लीपर्स लेके आया था। सो शूज़ मैं भी वापस मंगाऊँगा इंडिया से। मसालों के डब्बे मैं अपने साथ तीन लेके आया था, दो छोड़ के आया था, वो भी मेरे को मंगवाने हैं अभी अपने इंडिया से अपने लिए वापस। हुडीज़ भी मैं मंगाऊँगा क्योंकि यहाँ पे हुडीज़ मिलती हैं, जो अच्छी हुडीज़ हैं वो आपको रेंज करेगी फिफ्टी फिफ्टी से सेवेंटी डॉलर्स तक की, बट इनिशियली आपका बिल्कुल मन नहीं करेगा इतना स्पेंड करने का। सो मेरा ही मन नहीं है, तो इसलिए मैं इंडिया से मंगाऊँगा हुडीज़ भी। लोअर भी जो है वो भी मैं इंडिया से मंगाऊँगा अपने, वो भी मैं छोड़ के आया हूँ अपने। एक चीज़ है जिसको आप लोग बहुत केयरफुली ध्यान रखना, जैसे मैं अपने साथ जितना भी सामान लेके आया हूँ ना, तो मैंने क्या करा था, दोनों बैग्स में इक्वली डिवाइड करके डाला था। सपोज़ अगर मेरे पास छः जीन्स है तो तीन तीन, अगर मैं इनर वेयर दस लेके आ रहा हूँ तो पाँच पाँच, हुडीज़ दो लेके आया था तो एक एक, ऐसे करके मैंने अपना सामान डाला था। क्यों? क्योंकि जर्नी बहुत लंबी थी, तीन फ़्लाइट्स मैंने चेंज करी, तो मुझे ये था कि अगर कल को मेरा बैग कहीं मिसप्लेस हो जाए तो यहाँ पे आने के बाद इनिशियल कुछ डेज़ के लिए मेरे पास थोड़ा बहुत सामान होना चाहिए। सो आप भी इसी अकॉर्डिंग पैकिंग अपनी करना।
एक और चीज़ को आप ध्यान रखना, जब आप New Zealand लैंड करोगे तो आपको एक फॉर्म होगा, वो हो सकता है फ़्लाइट में प्रोवाइड कर दें या हो सकता है आपको New Zealand लैंड करने के बाद आपको फिल करना पड़े। उसमें क्या आपको सारी डिटेल देनी पड़ती है कि मतलब मैं अपने साथ क्या सामान लेके आया हूँ, मतलब स्पेशली अगरबत्ती, धूप या फ्रूट्स और वेजिटेबल्स हो गए, ऐसी सब चीज़ें ना आपको डिस्क्लोज़ करनी पड़ेंगी और वो करनी भी हैं, क्योंकि अगर आप नहीं डिस्क्लोज़ करोगे ना तो आप, और अगर उन्होंने चेक कर लिया कि आपके पास ये चीज़ है, आपने डिस्क्लोज़ नहीं करी, तो फोर हंड्रेड डॉलर्स का आपका पास फ़ाइन पड़ेगा ऑन द स्पॉट. सो इसलिए आप बेटर है। मैं भी अपने साथ मसाले लेके आया था, अगरबत्ती थी मेरे पास भी। सो, मैंने फॉर्म में पहले ही भर के टिक कर दिया था, उनको बता भी दिया था, तो कोई ऐसे फ़ाइन वगैरह नहीं लगा ना उन्होंने मेरे बैग से सामान निकलवाया, तो वो ईजिली पास हो गया। एक और पॉइंट है यूटेंसिल्स का। सो, मैंने पहले वाले वीडियो में भी कवर किया था कि मुझे यहाँ पे जो ओनर है उन्होंने सारे यूटेंसिल्स प्रोवाइड करे हैं, तो मैं अपने साथ एक चम्मच भी नहीं लेके आया हूँ। सो, आप भी ये चीज़ को पहले देख लेना कि जिस अकोमोडेशन में आप जा रहे हो वहाँ पे आपके पास क्या यूटेंसिल्स वो दे रहे हैं या आपको लेके आना है। सिंपल सी बात है, अगर आपको बर्तन लाने पड़ेंगे तो आपका वेट वैसे ही एक्सीड हो जाएगा, फिर आपको अपने कपड़े सामान कम करना पड़ेगा। एक चीज़ को ध्यान रखना जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आप सोचो कि आपका दो तीन किलो वेट एक्सीड हो रहा है तो कोई इशू नहीं है, हम ले चलते हैं, एयरलाइन को एक्स्ट्रा पे कर देंगे, वो पाँच सौ छः सौ रुपये पर किलो लेंगे, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। पर K G they will cost you three thousand rupees. So मैंने भी पहले यही सोचा था कि कोई बात नहीं, मेरा वेट अराउंड टेन के जीज एक्सीड कर रहा था, फिर बाद में फैमिली के साथ डिस्कस किया मैंने, तो फिर मैंने अपना सारा सामान निकलवा दिया और वो मैंने अच्छा ही करा, क्योंकि नहीं तो मुझे एयरपोर्ट पे थर्टी थाउजेंड पे करना पड़ता फॉर that टेन के जीज़। और वो टेन के जीज़ अगर मैं बाय courier मंगाऊंगा तो मुझे वो पड़ेगा अराउंड टेन थाउजेंड या इलेवन थाउजेंड के अराउंड। सो इसलिए इस पॉइंट को आप कंसिडर करो। देखो एक और चीज़ है कि अगर आप नहीं चाहते इंडिया से मसाले वगैरह लेके आना, टूथपेस्ट या body lotion, hair oil, perfume या पाउडर वगैरह, तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आप यहाँ से परचेज़ कर सकते हो। यहाँ पे सारी चीज़ अवेलेबल है। यहाँ पे इंडियन स्टोर्स हैं जहाँ पे आपको इंडिया के सारे ब्रांड्स वगैरह मिलेंगे, वहाँ से आप परचेज़ कर सकते हो। नहीं तो जो यहाँ के लोकल ब्रांड्स हैं आप उनकी तरफ भी जा सकते हो, वो भी बहुत अच्छे हैं। सो जैसे बॉडी लोशन है निविया का, मैं नहीं लेके आया था, मेरे को निकालना पड़ा था इंडिया में ड्यू टू वेट एक्सीड हो रहा था। सो मैंने यहाँ आने के बाद परचेज़ करा। सो ठीक है ये सब चीज़ें, इतना तो थोड़ा तो बहुत तो देखो अप एंड डाउन होता है और मैनेज करना पड़ता है। मेरी एडवाइस आप सबके लिए ये है कि आप अकोमोडेशन देखो, वो अकोमोडेशन देखो जिसमें आपको सारी फैसिलिटीज़ पहले से प्रोवाइडेड हो, आपको कम से कम सामान अपने साथ लाना पड़े। जैसे कि बिस्तर वगैरह है वो सब आपको ओनर प्रोवाइड करें, यूटेंसिल्स हैं वो सब आपको ओनर प्रोवाइड करे, जिससे कि आप अपना सामान ज़्यादा से ज़्यादा ला सकते हो। इन केस अगर ऐसा कोई नहीं मिलता अकोमोडेशन बहुत ढूंढने के बाद भी, फिर केस अलग है, फिर तो आपको लाना ही पड़ेगा। बट अगर आप सोचो कि मैं यहाँ आके परचेज़ कर लूँगा, तो यहाँ पे अगर आप टोटल अपने अगर सारे बर्तन परचेज़ करते हो, प्लेट वगैरह, चम्मच, कढ़ाई, कुकर वगैरह ये सब, तो आपको कॉस्ट करेगा वन फोर्टी से वन फिफ्टी डॉलर्स तक।
सो, बहुत ह्यूज अमाउंट है। इनिशियली स्टूडेंट्स नहीं चाहते इतना अमाउंट इन्वेस्ट करना। सो इसलिए बेटर रहेगा आप ऐसा अकोमोडेशन देखो जिसमें सारी चीज़ें आपको पहले से प्रोवाइडेड हो। तो इस वीडियो में मैंने कवर किया सारा सामान जो मैं लेके आया हूँ और कौन कौन सा सामान मैं मंगवाऊँगा इंडिया से। एंड आई होप ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव थी। एंड आई होप इसके अकॉर्डिंग आप अपना सारा सामान पैक करेंगे। बाकी अगर आपको कोई भी डाउट है पैकिंग के रिगार्डिंग या किसी एक इंडिविजुअल सामान के रिगार्डिंग कि ये सामान लाना चाहिए कि नहीं लेके आना चाहिए सो आप कमेंट सेक्शन पर ड्रॉप करो मैसेज, मैं आपको रिप्लाई करूँगा। नहीं तो आप मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हैं Gaurav underscore Bhasin underscore, मैं आपको वहाँ पर भी रिप्लाई करूँगा। So thanks for your support, keep subscribe my channel and like the video and hope you will find this informative. Thanks.